Hello guys, welcome my YouTube channel. आप सब कैसे हैं? सबसे पहले मैं अपना कैमरा ठीक कर लेती हूँ, हाँ, क्योंकि स्टार्टिंग से ही मैंने वीडियोस नहीं बनाई है, आइसिंग हो गई है। लास्ट डेकोरेशन आप सबके लिए बस लेकर आई हूँ। और वैसे ना इसका व्लॉग मैंने पहले ही अपलोड कर दिए हैं। ए, मैं इंस्टाग्राम में जब इसे अपलोड करी ना तो एक इंसान ने मुझे कमेंट किया कि आपके केक में फिनिशिंग नहीं रहती, तो मैं उनका जवाब एक व्लॉग देकर बनाई हूँ, लेकिन इसमें भी मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ, ठीक है। तो ये केक इतनी हड़बड़ी में आई थी गाइस, मैं खाना बना रही थी हूँ और रही होती हूँ, तभी मेरे को कॉल आता है मेरे हस्बैंड का कि केक ऑर्डर है, आधा घंटा में बन जाएगा क्या करके। मैं बोली आधा घंटा में कौन केक बना पाता है, आधा घंटा तो खुद स्पॉन्ज को ही तैयार होने में लगता है, एक घंटा लगेगा। मैं साढ़े सात तक, सात, साढ़े सात तक बोले थे वो, मैं बोली आठ बजे तक दे दूँगी, तो फिर उन्होंने मान गए, ठीक है दे देना। तो फिर ना वो ऐसा था कि और ना उस दिन बारिश भी हो रही थी गाइस और लाइट भी चली गई थी पता है। और इन दिन मैं क्या कर रही थी, मैं केक तो बना रही हूँ लेकिन किचन में भी मेरे दो दो सब्जी, दाल चावल ये चारों पक रहे हैं। और मैं क्या करती हूँ, पहले केक को देखती हूँ, फिर मेरा लास्ट डेकोरेशन बचा रहता है, जल्दी जल्दी से लास्ट डेकोरेशन कर देती हूँ। अभी मेरे हस्बैंड नहीं है, अगर वो होते तो बहुत सारे कामों में हेल्प हो जाते, मैं केक बनाती और वो ना किचन को संभाल लेते। लेकिन अभी ऐसा नहीं है, वो नहीं है, ऑफिस गए हुए हैं, तो मुझे ना ये आज अकेले ही हैंडल करना होता है। और मेरे हस्बैंड ये केक डिलीवर करने भी नहीं जा पाते क्योंकि वो ऑफिस पे होते हैं, तो उनके भाई जाते हैं। और आज फर्स्ट टाइम कस्टमर ने ना <laughs> तीन सौ का केक के बदला हमें चार सौ रुपये केक, पाँच सौ रुपये केक दिया है। क्यों, ये वीडियो के एंड पे बताऊंगी, ठीक है। तो न्यूट्रल जेल से मैंने इस तरह से आ, कर दी और केक का रिव्यू इतना अच्छा आया था ना, उन्होंने बोला कि ना भाई मैं मेरे को ना अब तक ना आ, पिस्ता, केसर पिस्ता वाला केक अच्छा लगता था, लेकिन ये उससे भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट लगा। मैं केक नहीं खाता लेकिन ना ये केक इतना टेस्टी था कि मैं खा लिया, ऐसा करके ना उसका कमेंट आया, तो हमें अच्छा लगा। फीडबैक किसका अच्छा नहीं लगता है, सबको अच्छा लगता है। तो ऐसे फीडबैक देते रहते हैं तो हमें ना बहुत अच्छा लगता है।
तो उसको मैं जवाब देना चाहती हूँ कि ये देखिए मैं क्रीम मेरा फिनिशिंग आपको कैसी लग रही है, क्या फिनिशिंग नहीं है इस केक में? ये सिर्फ तीस मिनट में बेक हुआ है और उसके बाद पंद्रह मिनट में मैंने इसकी आइसिंग ख़त्म की, क्योंकि लाइट भी बंद है हमारे यहाँ, लाइट इन्वर्टर से चल रहा है, बीटर वगैरह फ्रिज व्रिज ना इन्वर्टर से नहीं चल सकता है, हाई वोल्टेज वाला है तो लाइट और पंखा बस चलता है। तो इसलिए ना मैं हाँ जल्दी जल्दी कर रही थी, व्हिप करके तो रख ली थी, तो क्रीम हमारा मेल्ट वैसे नहीं हो रहा था, लेकिन अगर मैं इसे ज़्यादा टाइम रखती और फिनिशिंग देती ना तो बहुत टाइम हो जाता, और केक के लिए इतना टाइम नहीं था, उनको सिर्फ आठ बजे केक चाहिए था और अभी बज गए हैं पंद्रह मिनट कम है आठ बजने में। फिर भी मैं जल्दी जल्दी कंप्लीट करके फ्रिज पे रख देती हूँ। वैसे तो ये क्रीम हमारा ना, वैसे तो ये केक हमारा फ्रिज पे ज़्यादा देर तक नहीं था, वैसे केक को ना फ्रिज पे दो से तीन घंटा तो रखना ही होता है ठंडा करने के लिए, ठंडा रहता है तभी केक अच्छा लगता है। फिर भी उनको हमारा केक इतना पसंद आया ना हो क्या बताएं, मतलब वो सुन के वो देख के ना मेरा दिल ऐसे गार्डन गार्डन हो गया गाइस, सच में बहुत अच्छा लगा।
तो बस यही है कि हम होम बेकर्स हैं, घर का काम भी करते हैं, केक भी बनाते हैं। उसी टाइम नाइट का टाइम था, मैं खाना वगैरह भी बना रही थी तो जल्दी जल्दी में ऐसे ही बन पाया। और हड़बड़ी में कोई डिज़ाइन भी नहीं सूझ रहा था, फिर भी मैंने बहुत अच्छा डिज़ाइन बनाया, बहुत अच्छा लगा। बेकरीज वाली डिज़ाइन पे था, गार्निशिंग रखा नहीं था मेरे पास, अगर होता तो ये बीच में लगा देती, लेकिन उन्होंने बोला था हैप्पी बर्थडे मामा लिख देना, तो हमने हैप्पी बर्थडे मामा भी लिख दिए, मामू बोले थे। और ये ना उनके भांचा है तो वो अपने मामा के लिए बना रहे हैं। वैसे वो रायपुर से आ रहे हैं मैनपुर, तो वहाँ ना चार घंटा लग जाता है, चार साढ़े चार घंटा लग जाता है बस से आने में। लेकिन वो ना जब धवलपुर पहुँचे तो हमको वो बताए कि पंद्रह मिनट में मैं पहुँच जाऊँगा मैनपुर, ऐसे करके। तो मेरे हस्बैंड बोले ठीक है एक घंटे के अंदर बन जाएगा केक, तो उन्होंने हाँ बोल दिए, तो हमने केक बना दिए। आपको केक का डेकोरेशन कैसा लगा, कि आपको फिनिशिंग नहीं लग रही है? मुझे तो पंद्रह ही मिनट के आइसिंग के हिसाब से बहुत अच्छी फिनिशिंग आई थी और जल्दी जल्दी में क्या करेगा इसे यही बन पाता है। वैसे डिज़ाइन कैसा भी हो, टेस्ट तो बहुत प्यारा है।